हे गाइस, तो कैसे हो आप सब? आप सबका फिर स्वागत हमारी एक नई वीडियो में। सो गाइस, अगर आप Windows 10 का कोई Computer या laptop यूज़ कर रहे हो और उसमें जो कि आपका वाईफाई का हार्डवेयर लगा हुआ है, वैसे तो laptop सब में पहले से ही कंपनी हार्डवेयर लगा के देते हैं, पर Computer अगर आप डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हो तो उसमें हो सकता है कि आपका वाईफाई का हार्डवेयर ना हो। पर आपने अगर वाईफाई का हार्डवेयर बाहर से लगा रखा है और फिर भी अगर आपका वाईफाई नहीं चल रहा है, ठीक है, तो इस वीडियो में बने रहना, क्योंकि इस वीडियो में जो कि मैं आपको पूरा सॉल्यूशन करके दिखाऊंगा कि अगर आपका वाईफाई नहीं चल रहा है कोई भी Windows 10 के Computer या laptop में, तो आपको सॉल्यूशन कैसे कर सकते हो। तो जैसे कि आप देख सकते हो, इधर मेरा laptop है, इधर में भी आप देखोगे तो इधर वाईफाई का आइकन पे मैं क्लिक करता हूँ, इधर जो वाईफाई का रहता है हमारा इंटरनेट का बेसिकली इधर बना हुआ है, वैसे इधर वाईफाई का आता है, ठीक है। तो इधर आप देख सकते हो वाईफाई का सब सेटिंग्स ही गायब है, इधर जो कि कोई वाईफाई का ऑप्शन ही नहीं दिखा रहा है, इधर खाली एक एयरप्लेन मोड का ऑप्शन है और इधर जो कि है नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग्स है। तो अगर हम नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग्स को अगर खोलें तो इधर में भी जो कि आपको कोई वाईफाई का ऑप्शन ही देखने को नहीं मिलेगा। मेरे क-, ला-, मेरा तो laptop है, laptop के अंदर में पहले से ही वाईफाई का एडाप्टर अंदर लगा हुआ है, फिर भी जो कि वाईफाई का कोई सेटिंग्स ही नहीं दिखा रहा है। तो ऐसा कैसे हो सकता है? तो ऐसा हो सकता है कि आपके भी साथ ऐसा इशू आए अगर आप Windows 10 का laptop या Computer यूज़ कर रहे हो। तो इसका सॉल्यूशन बहुत ही आसान है और आज का वीडियो में जो कि मैं आपको इसका पूरा सॉल्यूशन करके दिखाऊंगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपने जो भी खोला इसको कट कर दो सबसे पहले, और उसके बाद जो कि आपको इधर स्टार्ट बटन पर क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद इधर आपको सर्च बार में टाइप, टाइप करना है services, S E R V I C E S, ठीक है। तब सर्विसेज लिख देना और ये वाला ऐप आएगा सर्विसेज का, आपको इसको ओपन कर देना है। आप इसको ओपन करोगे, यहाँ पे जो कि है आपको सीक्वेंस वाइज बहुत कुछ मिलेगा, सीक्वेंस वाइज लगाया रखा है, जैसे कि ए में लगा हुआ है, बी में लगा हुआ है, ठीक है। तो आपको इधर से इस कर्सर से स्क्रॉल करना है इसको नीचे और आपको डब्लू वाले लाइन में जाना है, ठीक है। तो इसकी सीक्वेंस वाइज है, तो आपको डब्लू वाला लाइन खोज लेना है, डब्लू का कहाँ आता है। तो हम नीचे जाएंगे एकदम, तो हम लोग को जो इधर डब्लू वाला सब लिस्ट मिल गया, इधर सब डब्लू है। डब्लू में आपको खोजना है डब्लू लैन, ठीक है। डब्लू लैन बोल के आपको मिलेगा, अभी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कहाँ पे है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हम लोग का डब्लू लैन मिल गया, डब्लू लैन ऑटो कॉन्फ़िगरेशन, ये भी आपके Computer या laptop में कहीं ना कहीं होगा, अगर आप Windows 10 यूज़ कर रहे हो तो यही जगह पे आपको मिलेगा, ठीक है। तो आपको डब्लू लैन खोज लेना है ये वाला, और उसके बाद जो कि आपको इसको ओपन कर देना है। इस पर आप डबल क्लिक करोगे लेफ्ट क्लिक से तो ये जो कि ओपन हो जाएगा। अब उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, इधर में जो कि है आपको ये देखने को मिलेगा स्टार्टअप टाइप। स्टार्टअप टाइप में जो कि है आपका बेसिकली डिसेबल्ड होगा, या आपका हो सकता है कि इधर ऑटोमेटिक डिलीट पे होगा, या हो सकता है कि मैनुअल पे होगा। तो आपको सिंपली इधर क्या करना पड़ेगा, इस पर ऑटोमेटिक पे आपको क्लिक कर देना पड़ेगा, ठीक है। ऑप्शंस वगैरह ध्यान से देख लो, आपको यही सब ऑप्शन सेलेक्ट करना है, नहीं तो आप थोड़ा सा भी इधर उधर करोगे तो हो सकता है कि आपका वाईफाई फिर भी ऑन ना हो। तो इसलिए जो कि आपको इधर ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेना है, और ऑटोमेटिक सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली इधर ओके पे भी नहीं दबाना है, कैंसिल पे भी नहीं दबाना है, आपको दबाना है अप्लाई पे, ठीक है। तो आप अप्लाई पे क्लिक करना। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली इधर एक बटन देखने को मिलेगा स्टार्ट का, आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। आप स्टार्ट पे क्लिक करोगे तो ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा, और उसके बाद जो कि इधर स्टॉप का बटन आ जाएगा। स्टॉप का बटन आ गया मतलब कि आपका सब सेटिंग्स कंप्लीट है। अब आपको सिंपली क्या करना है, इधर ओके पे क्लिक कर देना। आप ओके पे क्लिक कर देना और आपका जो कि है सेटअप हो चुका। आप इसको कट कर दो, और जैसे कि आप देख सकते हो अगर मैं यही इंटरनेट वाले आइकन पे अब नीचे क्लिक करूँ तो इधर जैसे कि आप देख सकते हो वाईफाई का ऑप्शन हमारा आ गया। पहले इधर खाली एयरप्लेन मोड का दिख रहा था, अब हमारा वाईफाई का भी ऑप्शन इधर आ चुका है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो हमारा वाईफाई ऑन हो गया और जितना भी वाईफाई नियर बाय है सब हम लोग को शो हो रहा है। और जैसे कि आप देख सकते हो मेरा एक हॉटस्पॉट है, उसके साथ जो कि है हमारा वाईफाई कनेक्ट भी हो चुका है। इधर जैसे कि आप देख सकते हो वाईफाई का लोगो भी आ गया। तो इसी तरीके से आप भी बहुत ही आसानी से अपने Windows 10 के Computer laptop में अगर आपका कोई वाईफाई का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इसी तरीके से ठीक कर सकते हो। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो में एक लाइक जरूर कर देना और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो। तभी के लिए बस इतना ही था, मिलते हैं इस वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।